Welcome back guys to this low poly character modeling tutorial part two. तो आज हम बनाएंगे फेस और होपफुली अगर टाइम रहा तो हम अपने character को कलर भी देंगे। ओके, तो सबसे पहले तो हम टैब प्रेस करके आ जाते हैं एडिट मोड में। अभी आप देख सकते हैं कि हमने अपने subdivision सरफेस मॉडिफायर को अप्लाई नहीं किया है, तो इसे हम कर लेंगे अप्लाई। ओके, हालांकि इसे और बेहतर बनाया जा सकता है पर मैं नहीं बना रहा हूँ। मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आप बिगिनर हो तो परफेक्शन की ओर अभी हम नहीं जाएंगे। अभी हम लोग कुछ बस बनाना सीखेंगे कि मैंने स्टार्ट टू फिनिश ये पूरा ख़त्म करेंगे हम, और इसमें परफेक्शन देना हम सीखेंगे तब जब हम मिड पॉली कैरेक्टर्स को डिज़ाइन करेंगे या मॉडल करेंगे तब। ओके, सो चलिए अभी हम अपने subdivision सरफेस मॉडिफायर को अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ मॉडिफायर वाले टैब में देखिए नीचे ये subdivision वाले सेक्शन में आइए, यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन मेन्यू जो नज़र आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन नज़र आएगा। लेकिन अभी ये फेडेड है, मतलब अभी आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अभी हम एडिट मोड में हैं और एडिट मोड में हम किसी मॉडिफायर को अप्लाई नहीं कर सकते। तो हम आ जाते हैं वापस से ऑब्जेक्ट मोड में। So press tab and come back to object mode. अब इस ड्रॉप डाउन मेन्यू पे जाइए और देखिए यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन अब विजिबल है, तो इस पर क्लिक करिए और अपने मॉडिफायर को अप्लाई कर लीजिए। और अब हमारा मेश जो है कन्वर्ट हो चुका है सब डिवाइड होकर के। अभी अगर आप टैब प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि subdivision सरफेस अप्लाई हो जाने के बाद सारे के सारे वर्टेक्स subdivision अप्लाई होने की जगह जिस जगह होना चाहिए उस जगह आ चुके हैं। ओके, तो अब हम अपने फेस में आ, सबसे पहले तो आई लगा लेते हैं। ओके, तो शिफ्ट प्लस ए प्रेस करिए और उसके बाद, सॉरी मैं अभी हूँ एडिट मोड में, तो पहले आपको ऑब्जेक्ट मोड में आना होगा, वरना क्या होगा कि हमारे जो बॉडी मेश है उसी का पार्ट आई भी बन जाएगा। तो मैं ऐसा चाहता नहीं हूँ, मैं चाहता हूँ कि वो एक सेपरेट ऑब्जेक्ट रहे, आई जो है वो एक सेपरेट ऑब्जेक्ट रहे। तो इसलिए हमें ऑब्जेक्ट मोड में पहले आना होगा। तो टैब प्रेस करके ऑब्जेक्ट मोड में आ जाइए, शिफ्ट प्लस ए प्रेस करिए और उसके बाद मेश में आकर के यूवी स्फीयर इसे इंसर्ट करिए अपने सीन में। इसे हम स्केल डाउन कर लेंगे और वन प्रेस करके फ्रंट व्यू में आ जाएंगे, जी जेड, और इसे हम ऊपर कर लेंगे। फुल स्टॉप प्रेस करिए, थोड़ा सामने आ जाइए, स्केल डाउन करिए इसे आ, थोड़ा और, लगभग आँख जितना बड़ा होता है उतना। थ्री प्रेस करके साइड व्यू में आइए और जी वाई, इसे वाई एक्सिस में थोड़ा आगे की ओर ऐसे पुश कर लीजिए। अभी फ्रंट व्यू से आप देख सकते हैं कि एक आई तो बन गया। अगर आप एलियन बनाना चाह रहे हैं तो ये एक्चुअल में अच्छा मॉडल बनेगा शायद, अगर इस आई को थोड़ा और बड़ा बना दिया जाए। पर फिलहाल हम तो ह्यूमन डिज़ाइन कर रहे हैं, ह्यूमन मॉडल कर रहे हैं, तो इस आई को सही पोजीशन दे देते हैं तो प्रेस करिए जी और उसके बाद एक्स और एक्स एक्सिस में इसे यहाँ ले आइए। और उसके बाद हम इसमें भी मिरर मॉडिफायर अप्लाई करेंगे ताकि लेफ़्ट साइड का आई जो है वो ऑटोमेटिकली बन जाए। तो अपने इस स्फीयर को सेलेक्टेड रखिए और उसके बाद मॉडिफायर टैब में आके ऐड मॉडिफायर में आइए और यहाँ से मिरर मॉडिफायर को सेलेक्ट कर लीजिए। मिरर मॉडिफायर अप्लाई हो चुका है, लेकिन हमें डिफाइन करना होगा कि किस चीज़ को बेस बनाकर मिरर करना है इस स्फीयर को। तो हम यहाँ पे देखिए मिरर ऑब्जेक्ट में टारगेट सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन है हमारे पास। तो ये जो पिकर जैसा कुछ नज़र आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करिए और उसके बाद फेस के ऊपर क्लिक करिए। तो इस फेस के अक्रॉस हमारा जो यूवी स्फीयर है वो मिरर हो जाएगा। ओके, अभी आई बहुत ज़्यादा बड़ा है पर हम इसे छोटा कर सकते हैं आगे जा कर के भी। ओके, तो अभी के लिए इसे ऐसे ही रहने देते हैं। देखिए एक बार में कभी भी किसी चीज़ को परफेक्ट बनाने की कोशिश मत करिएगा क्योंकि ऐसा होगा कभी नहीं। आप शरीर के सभी हिस्सों को धीरे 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 बनाइए और परफेक्शन उसे धीरे धीरे आपको देना होगा। किसी किसी एक पोर्शन को केवल सिर्फ आई को या केवल सिर्फ नोज़ को या केवल सिर्फ माउथ को आप परफेक्शन नहीं दे पाओगे, क्योंकि इमेजिन करना बहुत मुश्किल होता है। आई कहाँ पे है, नोज़ कहाँ पे है, माउथ कहाँ पे है, सही प्रोपोर्शन इमेजिन कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए सारे चीज़ को पहले अपने अपना जगह दे दीजिए। ओके, तो अभी हम थ्री प्रेस करके, ओके अभी हम ऑब्जेक्ट मोड में हैं, तो मैं टैब प्रेस करके एडिट मोड में आ जाता हूँ और उसके बाद थ्री प्रेस करके फेस सेलेक्ट मोड में आ जाता हूँ मैं, और ये सामने वाला जो फेस है इसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं प्रेस करता हूँ आई टू इंसर्ट। क्यों नहीं हो रहा है? मैं थोड़ा ज़्यादा सामने था सरफेस के, इसलिए इंसर्ट नहीं हो रहा था। तो थोड़ा दूर कर लीजिए अपने कर्सर को अगर ये प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रहा है तो, और इसे कर लीजिए थोड़ा सा इंसर्ट और लगभग इतना जितना चौड़ा हमें माउथ चाहिए, और बी प्रेस कर लीजिए क्योंकि हमें लेफ़्ट साइड में इंसर्ट नहीं चाहिए, और क्लिक कर दीजिए। इसे अगर हम सही से देखना चाहें माउथ जैसा कुछ तो ई प्रेस करके अभी थोड़ा सा इसे हम पीछे की ओर पुश कर सकते हैं। तो वाई एक्सिस में अपने मूवमेंट को लॉक करिए और थोड़ा सा इसे ऐसे करके पीछे करके पीछे की ओर पुश कर लीजिए ऐसे।
ओके, अब हम नोज़ भी बना लेते हैं। तो नोज़ बनाने के लिए फिर से ऑब्जेक्ट मोड में आइए और शिफ्ट प्लस ए प्रेस करिए और एक क्यूब को अपने व्यू पोर्ट में इंसर्ट कर लीजिए। वन प्रेस करिए, फ्रंट व्यू में आइए, स्केल डाउन कर लीजिए इसे थोड़ा, आ, और इसे हम एक्स एक्सिस में भी थोड़ा स्केल डाउन करेंगे और उसके बाद हम इसे थोड़ा ऊपर कर लेते हैं फेस में, क्योंकि हम इसे नोज़ बनाने वाले हैं। कैसे होगा, थ्री प्रेस करिए, राइट व्यू में आइए, जी वाई से आगे कर लीजिए, स्केल इट डाउन लगभग इतना। और अब हम इसमें subdivision surface modifier apply करेंगे। देखिए subdivision अप्लाई करने का तरीका तो ये है कि आप यहाँ मॉडिफायर टैब में आइए, ऐड मॉडिफायर जाके subdivision सरफेस मॉडिफायर पर क्लिक कर दीजिए। शॉर्टकट तरीका ये है कि आप अपने कीबोर्ड में प्रेस करिए कंट्रोल, उसे होल्ड करके रखिए और प्रेस करिए वन, तो subdivision surface modifier level one तक अप्लाई हो जाएगा आपके ऑब्जेक्ट में। जिस किसी भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके आप हॉट की को प्रेस करेंगे। ओके, थ्री प्रेस करिए और जी वाई, और हम इसे थोड़ा आगे की ओर ले आते हैं। हालांकि अगर आप इसे कार्टूनी लुक देना चाहें तो ये नोज़ भी ख़राब नहीं है, पर चलिए थोड़ा और बेहतर बनाते हैं इसे। अगर इसके subdivision को आप बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं। अगर आप कंट्रोल प्रेस करके रखें और टू प्रेस करें तो subdivision का लेवल जो है वो टू तक बढ़ जाएगा। अभी साइड में यहाँ देखिए मॉडिफायर में subdivision मॉडिफायर वाले सेक्शन में अगर आप देखें तो लेवल व्यू पोर्ट यहाँ भी टू है। Okay, so now press tab और इसे हम नोज़ का शेप देने की कोशिश करेंगे। तो पहले तो अल्ट प्लस जेड प्रेस करके एक्सरे मोड को ऑन कर लीजिए, एक्सरे व्यू मोड को, और उसके बाद वन प्रेस करिए और फ्रंट व्यू में आ करके अपनी वर्टेक्स सेलेक्ट मोड को भी ऑन कर लीजिए वन प्रेस करके, और उसके बाद नीचे वाले वर्टेक्स को सेलेक्ट करिए, एस प्रेस करिए और इसे हम स्केल करेंगे एक्स एक्सिस के अलोंग, थोड़ा ऐसे। ओके, अभी ये कुछ <laughs> ज़्यादा ही चौड़ा हो गया लग रहा है, पर कोई बात नहीं, इसे हम बेहतर बना लेंगे। आ, फिर से एडिट मोड में मैं आ जाता हूँ। एक एज लूप मैं यहाँ पे दे दूँगा, कंट्रोल प्लस आर मैं प्रेस कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे एक एज लूप हम दे देंगे। ऊपर की ओर से इसे थोड़ा पतला होना चाहिए तो इसे स्केल डाउन कर लीजिए एक्स एक्सिस में, और बीच में भी ये पतला होना चाहिए तो एस एक्स नीचे भी इसे थोड़ा पतला होना चाहिए, तो एस एक्स और इसे पतला कर लीजिए। ओवरऑल साइज़ अगर आपको लग रहा है कि छोटा होना चाहिए तो ए प्रेस करके सारे के सारे वर्टेक्स को सेलेक्ट करिए और उसके बाद एस प्रेस करके इसे स्केल डाउन कर लीजिए ऐसे। नाउ प्रेस थ्री और टॉप वाले वर्टेक्स को पीछे ले आइए। अभी शायद मेरा एक्सरे व्यू मोड ऑन नहीं था, जिस वजह से पीछे के वर्टेक्स सेलेक्ट नहीं हुए। तो एक्सरे व्यू मोड को ऑन कर लीजिए अल्ट प्लस जेड से और उसके बाद थ्री प्रेस करिए और इस वर्टेक्स को सेलेक्ट करिए जी वाई और इसे पीछे कर लेंगे हम। इस वर्टेक्स को सेलेक्ट करिए और इसे भी थोड़ा पीछे कर लीजिए। सारे के सारे वर्टेक्स सेलेक्ट करिए और उसके बाद जी वाई इसे थोड़ा आगे की ओर पुश कर लीजिए। ओके, अभी के लिए इतना काफ़ी है। अगर नोज़ का शेप और बदलना हो और बेहतर बनाना हो तो हम ये आगे भी चल के कर सकते हैं। फ़िलहाल अभी और एक चीज़ की ज़रूरत है, वो है eyebrow. तो eyebrow हम बना लेते हैं। तो प्रेस शिफ्ट प्लस ए और इस बार हम एक सिलेंडर ऐड करेंगे। वन प्रेस करिए और इस सिलेंडर को स्केल करेंगे हम, लेकिन हम इसका हाइट उतना कम नहीं करना है। पहले इसका चौड़ाई जो है वो हमें सिर्फ घटाना है। तो हम शिफ्ट प्लस जेड प्रेस करेंगे, इससे क्या होगा, जेड एक्सिस में इसका स्केलिंग नहीं होगा, हर एक्सिस में स्केलिंग होगा एक्सेप्ट जेड, क्योंकि हमने शिफ्ट प्लस जेड प्रेस किया था। ओके, अगर आपने ब्लेंडर बिगिनर कोर्स किया है मेरा, जो मैंने यूट्यूब में बनाया है, तो आपको ये बात पता होगा। अगर नहीं किया है तो उस वीडियो सीरीज़ को भी जा कर के देख लीजिए। अगर आप बिगिनर हैं, ब्लेंडर सीखना चाहते हैं तो अच्छा रहेगा आप उसे देख करके सीख लें। ओके, मुझे लगता है इसे थोड़ा और पतला होना चाहिए, तो मैं इसे थोड़ा और पतला कर देता हूँ। एस शिफ्ट जेड और ऐसे। ओके, नाउ प्रेस, अब हम इसे थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, प्रेस जी और जेड एक्सिस में इसे लॉक करिए मूवमेंट को। इसे हम रोटेट कर लेते हैं, ऐसे छोटा कर लेते हैं, जी रोटेट। जैसा कि मैंने कहा, हर चीज़ को पहले बार में ही परफेक्ट बनाने का कोशिश मत करिए, ठीक है। बस जितना सही आप कर सकते हैं करिए, क्योंकि अभी आप बिगिनर हो। Now press G and Y, इसे वाई एक्सिस में आगे ले आइए।
इतना सेवन प्रेस करके टॉप व्यू में आइए और eyebrow को रोटेट करके फेस के पैरेलल में ले आइए जितना आप ला सकते हैं। eyebrow थोड़ा बड़ा लग रहा है तो मैं स्केल डाउन कर लेता हूँ इसे। एक्चुअली आई भी बहुत बड़ा लग रहा है तो इसे भी मैं स्केल डाउन कर लेता हूँ। जी एक्स और इसे थोड़ा नज़दीक कर लेते हैं हम। जी एक्स और इसे भी थोड़ा नज़दीक कर लेते हैं इस तरह से। अब जैसा कि हमने आई के साथ किया था वैसे ही eyebrow के साथ भी करेंगे और मिरर मॉडिफायर इसमें भी अप्लाई करेंगे। तो eyebrow को सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद यहाँ से इसमें मिरर मॉडिफायर अप्लाई कर दीजिए इस तरह से। और टारगेट ऑब्जेक्ट में आप इस सॉरी इस पिकर को, इस पिकर के ऊपर क्लिक करिए और उसके बाद इस फेस पर एक बार अपने पिकर को लाकर क्लिक कर दीजिए। तो फेस के अक्रॉस हमारा eyebrow भी आ चुका है, राइट साइड लेफ्ट साइड दोनों ही साइड। थोड़ा इसे नीचे कर लेता हूँ मैं, जी एक्स थोड़ा दूर कर लेते हैं इसे, जी जेड, ओके। अगर आप किसी रेफरेंस का यूज़ करें, मतलब किसी फ़ोटोग्राफ वगैरह का, और तब आप अगर मॉडल करें तो आपका मॉडल कहीं ज़्यादा बेहतर बनेगा। अभी क्या है, हम लोग गेस करके हर चीज़ का पोजीशन दे रहे हैं, मतलब eyebrow कहाँ होना चाहिए, आई कहाँ होना चाहिए, नोज़ कहाँ होना चाहिए। अगर आपने पहले कभी ड्राइंग नहीं किया है पेपर पे, या फिर आपने कभी थ्री डी ऑब्जेक्ट इस तरह से बनाया नहीं है, तो आपको हो सकता है कि सही से समझ में ना आए कि हर चीज़ का पोजीशन कहाँ दे। बट डोंट वरी, ऐसा अगर आपके साथ होता है तो प्रैक्टिस के साथ, टाइम के साथ वो चीज़ बेहतर होने लगेगा। पहले मेरे साथ भी बहुत प्रॉब्लम होता था, बट अभी धीरे धीरे मैं भी बेहतर बन रहा हूँ। परफेक्ट तो अभी मैं भी नहीं हूँ। ओके, और एक चीज़ की कमी है और वो है बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसके बिना हर इंसान अच्छा नहीं लगता है, बाल। क्योंकि बाल अगर ना रहे तो हमारा ये मॉडल बाला बन जाएगा, हमें बाला तो बनाना नहीं है। ओके, सो सॉरी अगर मैं बीच बीच में थोड़ा इस तरह की बेफजूल की बातें कर दूँ तो बुरा मत मानिएगा। ओके, सो हम टॉप में जितने भी फेसेस हैं उन्हें सेलेक्ट कर लेंगे। तो आप पहले अपने बॉडी को सेलेक्ट करिए, टैब प्रेस करिए, एडिट मोड में आइए, थ्री प्रेस करिए, फेस सेलेक्ट मोड में आइए और इन फेसेस को सेलेक्ट कर लीजिए जिससे आपको हेयर बनाना है। हम्म, हम्म इतना ही। अभी क्योंकि मैंने मिरर मॉडिफायर इसमें है, अच्छा हाँ मिरर मॉडिफायर अप्लाइड है, तो अभी अगर हम कुछ भी करते हैं, जैसे कि अगर मैं एक्सट्रूड करूँ दोनों साइड होगा। ओके, तो एक्सट्रूड हमें करना नहीं था, तो मैं कंट्रोल प्लस जेड प्रेस कर दे रहा हूँ। हम क्या करेंगे, इन फेसेस का डुप्लीकेट हम बना लेंगे, क्योंकि हेयर सेपरेट मैं चाहता हूँ सेपरेट रहे हमारी बॉडी से। तो शिफ्ट प्लस डी प्रेस करिए और इसे क्या होगा कि एक duplicate face on top of the face जो कि यहाँ पे ऑलरेडी था उसके ऊपर बन चुका है। ओके, अब ये जो डुप्लीकेट फेस हमने बनाया इसे हम सेपरेट कर लेंगे। कैसे? आप प्रेस करिए पी और यहाँ पे अभी पूछा जा रहा है कि आपको किस तरह से सेपरेट करना है, बाय सिलेक्शन सेपरेट करना है, बाय मटेरियल सेपरेट करना है, या फिर बाय लूज पार्ट्स सेपरेट करना है। तो फिलहाल हमें बाय सिलेक्शन सेपरेट करना है क्योंकि हमने सेलेक्ट कर रखा है इन फेसेस को और हम चाहते हैं कि ये सेलेक्टेड फेसेस ही सेपरेट बने, सेपरेट ऑब्जेक्ट बने। ओके, तो सिलेक्शन पे क्लिक कर दीजिए। अभी आप आउटलाइनर में देखेंगे कि देखिए यहाँ पे क्यूब ज़ीरो ज़ीरो टू ये एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया है जो कि हमारा हेयर जिसे हमने डुप्लीकेट करके बनाया था वो है। तो अभी टैब प्रेस करिए, ऑब्जेक्ट मोड में आइए और अगर अभी आप अपने क्यूब ज़ीरो ज़ीरो टू को सेलेक्ट करेंगे और जी प्रेस करके ऐसे इसे पीछे करेंगे तो देख सकते हैं डुप्लीकेट एक ऑब्जेक्ट बन चुका है जो कि एक्चुअल में हमारा हेयर का रूप लेने वाला है। तो यहाँ क्यूब ज़ीरो ज़ीरो टू को डबल क्लिक करिए ताकि हम इसे रीनेम कर पाएँ और इसका नाम हम दे देंगे हेयर। इस तरह का रीनेमिंग करना बहुत अच्छा आइडिया है क्योंकि इससे कंफ्यूजन नहीं होता है आगे चल के। अब ये देखिए eyebrow को अगर आप सेलेक्ट करें तो यहाँ पे सिलेंडर हमें नज़र आ रहा है, तो सिलेंडर तो ये है नहीं, हमने तो इसे eyebrow बना दिया है। तो इसे भी चलिए रीनेम कर लेते हैं, अच्छा मौका है रीनेम करने का। Let's say let's write eyebrow, eyebrow, okay, eyes, okay, ये स्फीयर है तो इसे हमें नाम दे देना है आई बॉल, इसे नाम देना है नोज़, एफ टू। आप एफ टू भी प्रेस कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को रीनेम करने के लिए। सो, इसका नाम हमें देना है nose, N O S A. ये क्यूब क्या है? अच्छा, मैंने बॉडी को अभी तक नेम नहीं दिया है। Very good, F two, the body, अभी ठीक है। <clears throat> ओके, तो हम अपने हेयर को सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद हम प्रेस करेंगे टैब एडिट मोड में आने के लिए और अभी आप देखने, देखिए क्योंकि हमने डुप्लीकेट हेयर बनाया है जिस वक्त। ओके ओके, इन फेसेस को सेलेक्ट करिए एक ही बार में। मैं सिंगल क्लिक कर रहा हूँ सब में। सॉरी, मैं आजकल एडिटिंग <laughs> में ज़्यादा वक्त नहीं बिताने वाला, क्योंकि आप लोगों का कहना है कि वीडियो जल्दी जल्दी डालिए, तो जब बीच में मैं बकवास <laughs> करता हूँ तो मैं उसे एडिटिंग के वक्त हटा देता हूँ, या फिर किसी बात को अगर मैं रिपीट कर देता हूँ, कुछ गलत बोलता हूँ तो उसे मैं एडिटिंग के वक्त हटा देता हूँ। लेकिन क्योंकि इस प्रोसेस को हमें जल्दी करना है, जल्दी जल्दी वीडियो बनाना है, तो उसके लिए एडिटिंग कम टाइम लिए ले तो ही पॉसिबल है ये चीज़। तो इसलिए मैं अभी जितने भी मिस्टेक्स करूँगा वो भी आप देख पाओगे, और इससे आपको ये भी समझ में आएगा कि एक्चुअल में कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है, है ना। मैं सिखा रहा हूँ आपको तो ऐसा नहीं है कि मैं हर चीज़ परफेक्ट ही बनाता हूँ या मैं बहुत एकदम क्या बोलूँ, कहीं कोई मिस्टेक मुझसे होता ही नहीं है, ऐसा नहीं है। मुझसे भी होता है मिस्टेक, और आप भी अभी सीख रहे हो ब्लेंडर। हो सकता है जैसा आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वैसा आप एक ही दिन में ना सीख पाओ, दो दिन में ना सीख पाओ, एक महीने में ना सीख पाओ, बट विद प्रैक्टिस आप सीख जाओगे। इसलिए ये अच्छी बात है कि अगर मैं अपनी गलतियों को नहीं छुपा रहा हूँ तो। ओके, तो इन फेसेस को सेलेक्ट कर लीजिए और इसे हम करेंगे, आ, पहले तो इसे हम सही शेप दे देते हैं, क्योंकि हेयर ऐसा डब्बा डब्बा जैसा दिखता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो हेयर को फिर से सेलेक्ट करिए और टैब प्रेस करके एडिट मोड में आइए, वन प्रेस करिए, वर्टेक्स सेलेक्ट मोड में आइए, इस वर्टेक्स को सेलेक्ट करिए और हम स्नैपिंग को ऑन कर लेंगे। और स्नैपिंग में ये जो फेस स्नैपिंग का जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन को हम सेलेक्ट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा वर्टेक्स जो है उसे जब हम मूव करेंगे तो वो स्नैप होगा, चिपकेगा। किस चीज़ पे? फेस पे चिपकेगा, क्योंकि हमने यहाँ से फेस वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके रखा है। और कब चिपकेगा? जब हम मूव करेंगे तब, जब हम रोटेट करेंगे तब, जब हम स्केल करेंगे तब। देखिए बाय डिफ़ॉल्ट मूव ऑन होगा आपका, रोटेशन और स्केलिंग नहीं ऑन होगा। मैंने पहले ऑन किया था इसलिए ये ब्लू दिख रहा था, तो मैं फिर से इसे ऑन कर लेता हूँ। अगर आपका नहीं ऑन है तो आप भी ऑन कर लीजिए। मूव, रोटेट, स्केल, ये तीनों के तीनों ऑन होने चाहिए। और उसके बाद हम प्रेस करेंगे जी और अपने इस वर्टेक्स को हम थोड़ा ऊपर कर लेंगे। हेयर जिस जगह हमें चाहिए उस जगह हम इसे कर लेंगे। ओके ओके, अभी मुझे याद आ रहा है कि यहाँ पे ईयर भी नहीं है, तो चलिए पहले ईयर हम इंसर्ट कर लेते हैं यहाँ पे एक, क्योंकि बिना कान के ये इमेजिन कर पाना कि बाल कहाँ होगा थोड़ा मुश्किल है। तो press shift plus A and again insert a cube.
और इसे हम सही पोजीशन देते हैं, G Z scale it down, press full stop. Snapping को हम ऑफ कर लेते हैं क्योंकि अभी हमें स्नैपिंग की ज़रूरत है नहीं। स्केल डाउन करिए इसे, कंट्रोल प्लस टू प्रेस करिए ताकि इसमें subdivision surface modifier apply हो जाए। जी जेड ऊपर करिए इसे, जी वाई सॉरी जी एक्स, और इधर ले आइए इसे, स्केल डाउन करिए, थ्री प्रेस करिए, सही जगह है। Okay, now press tab and come to edit mode, select all the vertices and scale it down on x axis. लगभग इतना पतला कर लीजिए इसे, और इसके बाद हम इसे कर लेंगे रोटेट। सो प्रेस आर और जेड, हम इसे जेड एक्सिस के अलोंग रोटेट करेंगे लगभग इतना। सेवन प्रेस करिए, टॉप व्यू में आइए, उसके बाद इसे फेस की ओर थोड़ा ऐसे अंदर की ओर कर देंगे इसे। तो एक्स प्रेस करके रखिए ताकि आपका, सॉरी प्रेस करके रखिए मत, एक्स प्रेस करिए ताकि आपका जो ये मूवमेंट है जेड एक्सिस में लॉक्ड हो जाए इस तरह से। आप लोग मुझे कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि इस तरह से जब मैं, अम, अपनी गलतियों को नहीं छुपा रहा हूँ, एडिटिंग नहीं कर रहा हूँ, बीच में बहुत सी यूजलेस बातें भी मैं बोल दे रहा हूँ, तो इससे आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं? क्योंकि अगर प्रॉब्लम हो रहा है, आप लोग इरिटेट हो रहे हो मेरे मिस्टेक्स को देख देख कर, तो मैं एडिटिंग करूँगा, फिर मैं उसमें ज़्यादा टाइम स्पेंड करूँगा। इसलिए मैंने अपना चेहरा दिखाना ही बंद कर दिया, क्योंकि ग्रीन स्क्रीन लगा के पहले ग्रीन स्क्रीन रिमूव करना पड़ता है, फिर, अ, सिंक्रोनाइज़ करना पड़ता है। जो मो-, मेरा, मैं मोबाइल से बनाता हूँ वीडियोस, तो जो मेरा रिकॉर्डिंग है और जो क-, कंप्यूटर में स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा है, दोनों के ऑडियो को सिंक्रोनाइज़ करना पड़ता है, तो टाइम लगता है, बहुत टाइम टेकिंग हो जाता है। <laughs> दूसरी बात की रेडी भी होना पड़ता है, मतलब जैसे जैसे मैं अभी फ़िलहाल मैं अपना चेहरा तो दिखा नहीं रहा, तो जिस किसी भी तरह से मैं वीडियो बना सकता हूँ। पर खैर, इधर उधर की बातें कम, काम की बातें ज़्यादा। तो प्रेस टैब और उसके बाद थ्री प्रेस करिए, इस एज को सेलेक्ट करिए, सॉरी टू प्रेस करिए, इस एज को सेलेक्ट करिए। जी, अभी देखिए फिर से हमें स्नैपिंग ऑन कर लेना चाहिए, तो हम फिर से स्नैपिंग ऑन कर लेंगे और हमारा फेस सेलेक्टेड है। So now press G, okay, ये कुछ वियर्ड सा ही चीज़ हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? चलिए कोई बात नहीं, हम वन प्रेस करें, वर्टेक्स सेलेक्ट मोड में आ जाते हैं और इस वर्टेक्स को हम थोड़ा पीछे कर लेंगे ऐसे, ठीक है। <coughs> ओके, अब हम क्या करेंगे कि सारे के सारे फेसेस को हम सेलेक्ट कर लेंगे, इस फेस को, और हम इसे एक्सट्रूड करेंगे। तो एक्सट्रूड करने के लिए सिंपली अगर आप ई प्रेस करें और फिर एक्सट्रूड करें तो ये देखिए ये अजीब तरह का एक्सट्रूजन हो रहा है। ऐसा एक्सट्रूजन हमें नहीं चाहिए। कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करिए ताकि जो ये एक्सट्रूजन हमने किया था वो कैंसिल हो जाए। और हम प्रेस करेंगे अल्ट, उसे होल्ड करके रखेंगे और प्रेस करेंगे ई। अभी डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं हमारे पास। एक्सट्रूड फेसेस जो सिंपली ई प्रेस करते हैं तो यही होता है। Extrude face along normals, extrude individual faces and so on. तो ये सभी चीज़ें क्या हैं अभी मैं एक्सप्लेन करूँ तो बहुत टाइम लगेगा। अभी हमें एक्सट्रूड अलोंग नॉर्मल्स करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करिए। जब आप अपने कंप्यूटर में कर रहे हो एक्सट्रूजन तो उस वक्त आप डिफरेंट ऑप्शंस को सेलेक्ट करके देख लीजिएगा ये एक्चुअली क्या काम करता है वो। ओके, अ, इस तरह का बाल तो अच्छा नहीं लगेगा, छोड़िए इसे कैंसिल करते हैं। तो कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करिए फिर से और सिंपली ई प्रेस करिए और इसे थोड़ा सा एक्सट्रूड कर लीजिए, ओके, ज़रा सा। और इससे क्या हुआ कि हमारे हेयर को थोड़ा थिकनेस मिल गया है ना। अब हम क्या करेंगे कि हम टॉप में जो फेसेस हैं उन्हें सेलेक्ट कर लेंगे, इन सबको, और फिर से प्रेस करेंगे ई, सॉरी ई नहीं, अल्ट प्लस ई, और हम एक्सट्रूड इंडिविजुअल फेसेस पे क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा कि हर एक फेस इंडिविजुअली एक्सट्रूड होंगे। इस तरह से देखिए हर एक फेस इंडिविजुअली एक्सट्रूड हो रहे हैं। तो मैं इसे एक्सट्रूड करूँगा लगभग इतना। ये हेयर स्टाइल एक्चुअली बड़ा ही कूल लग रहा है। बाय मिस्टेक मैंने इस चीज़ को किया था पर मुझे अच्छा लगने लगा, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसी तरीके को सिखाया जाए। हमारा बाल बन गया। ओके, अब अगर आप देखेंगे तो अब हमारा फेस जो एकदम अजीब सा लग रहा था अब नहीं लग रहा है। अब थोड़ा-थोड़ा लग रहा है कि हाँ ये कोई character है। तो इसलिए मैंने कहा था कभी भी किसी चीज़ को परफेक्ट बनाने की कोशिश मत करिएगा, आई, नोज़ या इन सब चीज़ों पे फंसिएगा मत। ओके, तो अभी हम इसे दे देते हैं कलर, क्योंकि कलर देने के बाद फिर इसमें काम करने में थोड़ा मज़ा आएगा। अगर अभी आप रियलिस्टिक व्यू में जाएं तो आप देख सकते हैं कि सब कुछ वाइट नज़र आ रहा है। कम टू शेडिंग टैब और उसके बाद हम इसे मटेरियल अप्लाई करेंगे। तो मटेरियल अप्लाई करने के लिए यहाँ शेडिंग टैब में आइए।